अभी तक seat sharing अनाउंस नहीं हुआ, लालू जी सिंबल बांट रहे हैं।
तो मुझे नहीं मालूम, ऑफिशियल कोई मुझे जानकारी तो है नहीं। सीट पर बातचीत हुई है और मुझे लगता है कि एक दो दिन में हो जाएगा।
आप कल तो मिलने गए थे लालू जी से, क्या बात हुई?
तो हम तो मिलते ही रहते हैं उनसे, इसमें कौन नई बात है। बात हुई, बात पॉजिटिव हुई है और हमको लगता है एक से दो दिन के अंदर हो सब कुछ हो जाएगा।
कितनी?
नमस्कार, आप देख रहे हैं citypostlive और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। बिहार एनडीए में जब seat sharing हुई तब पशुपति पारस को खाली हाथ रहना पड़ा। उन्होंने एनडीए का साथ छोड़ा और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से उम्मीद लगाई, लेकिन वहां भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा, वहां भी उन्हें मायूस होना पड़ा। तो अब राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पशुपति पारस कांग्रेस के दरवाजे पहुंचे हैं। उन्होंने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह से अपने लिए सीट की मांग की है। वो चाहते हैं अपने भतीजे चिराग पासवान के आमने सामने लड़ाई करना हाजीपुर सीट से। तो वहीं दूसरी ओर indiagathbandhan में जो seat sharing का फॉर्मूला है उसमें उलझन लगातार बढ़ती नजर आ रही है। एक ओर जो seat sharing है वो अब तक तय नहीं हो पाया है, तो दूसरी ओर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने सिंबल बांटने शुरू कर दिए हैं। तमाम मुद्दों पर हमारे डायरेक्टर shrikant pratyush जी की खास बातचीत हुई कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह से। देखिए ये एक्सक्लूसिव इंटरव्यू।
तो मेरे साथ है बिहार प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह जी। इनसे बात करते हैं क्योंकि हलचल मची हुई है indiagathbandhan में seat sharing को लेकर। अभी तक seat sharing अनाउंस नहीं हुआ, लालू जी सिंबल बांट रहे हैं।
तो मुझे नहीं मालूम, ऑफिशियल कोई मुझे जानकारी तो है नहीं। सीट पर बातचीत हुई है और मुझे लगता है कि एक दो दिन में हो जाएगा।
आप कल तो मिलने गए थे लालू जी से, क्या बात हुई?
तो हम तो मिलते ही रहते हैं उनसे, इसमें कौन नई बात है। बात हुई, बात पॉजिटिव हुई है और हमको लगता है एक से दो दिन के अंदर हो सब कुछ हो जाएगा।
कितनी सीटों पर कांग्रेस लड़ेगी अध्यक्ष जी?
ये प्रेस को तो नहीं बताया जाएगा जब तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगा।
नहीं, आपके अध्यक्ष बनने के बाद कांग्रेस मजबूत हुई है,
मतलब सम्मान सम्मानजनक सीटों पर कांग्रेस लड़ेगी। कोई
मतलब नौ से कम सीट पर नहीं लड़ेगी। पिछली बार जितना मिला था उससे कम सीट पर तो नहीं लड़ेगी।
अगर आपको याद होगा, मैं शुरू से बोलता रहा हूं कि कांग्रेस महागठबंधन का स्वरूप बनाए रखने के लिए हमेशा फ्लेक्सिबल रही है।
और सीट उतना शायद महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि सभी जाति बिरादरी का समावेश हो जाए, वैसी सीट मिले।
कैसी लड़ाई रहेगी इस बार एनडीए और इंडी इंडी गठबंधन के बीच?
भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, जो लोग भी जो बोल दे, लेकिन इस बार चौंकाने वाला परिणाम बिहार देगा।
कई सीटों पर बाहुबलियों को खड़ा कर रहे हैं लालू जी। अब मुंगेर में देख लीजिए, वैशाली में
अब जब जब सीट ही नहीं तय हुआ है तो अभी हेतु हेतु मदभूत वाला बात आप पूछते हैं। जब आ जाए बाहुबलियों के लिए तो कोई जगह नहीं होना चाहिए। राजनीति में बाहुबली और हत्यारों के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए, मैं इतना ही बात जानता हूँ।
राजन तिवारी से लालू जी कल मिले, मुंगेर में देखिए रहे हैं कुख्यात को की पत्नी को दे रहे हैं टिकट।
आप जो बोल रहे हैं उसकी जानकारी हमको नहीं है कि ऐसे लोगों को टिकट मिल रही है।
ये कहा जा रहा है कि आप नाराजगी जताए हैं जो seat sharing के पहले जो सिंबल बटा है उसको लेकर।
नहीं, काहे का नाराजगी, हमको जब जानकारी ही नहीं है कि सिंबल बंटा है तो हम इस, इस बात पर क्यों नाराज हों?
आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है, क्या मुद्दा होगा?
नहीं, वो तो जो कांग्रेस पार्टी का 300 करोड़ रुपया गलत तरीके से सीज हुआ है उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस है।
अच्छा, क्या साजिश हो सकती है? पैसा जो कांग्रेस का अकाउंट फ्रीज हुआ, कांग्रेस का अकाउंट फ्रीज हुआ है,
देखिए, चुनाव आज़ादी के बाद से जो संविधान बना है उसमें साफ है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए, समान फील्ड होना चाहिए सबके लिए, चाहे सत्ताधारी दल हो चाहे अपोजिशन का दल हो। और इसमें मैं देखता हूँ जिस तरह से कि एक तो इलेक्टोरल बॉन्ड जब आ रहा था तो कांग्रेस पार्टी ने साफ उसको मना किया था। लोकसभा के पटल पर भी आप देख लीजिए, राज्यसभा के ये में भी, फिर भी वो हुआ, सरकार लाई, उनको बहुमत था और उसमें 6000 करोड़ से ज़्यादा रुपया इलेक्टोरल बॉन्ड पर के नाम पर उनको पैसा गया। हम लोगों को तो बहुत कम आया है। फिर उसमें जो काला धन आया होगा उसका तो कोई हिसाब किताब है नहीं, वो भी चूँकि सत्ताधारी दल हैं, सबको काम के नाम पर, ठेका के नाम पर सबसे पैसा वसूली करते हैं। दूसरी तरफ जो कांग्रेस पार्टी का पैसा था उसको भी सीज करके तो समान फील्ड मतलब समान अवसर जो पार्टियों को मिलना चाहिए वो नहीं हो रहा है। इसमें साफ बेईमानी दिख रहा है। इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि समान अवसर मिले और फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो।
कांग्रेस पार्टी क्या करेगी? कांग्रेस पार्टी क्या करेगी?
हम लोग प्रोटेस्ट करेंगे और जनता तक ले जाएंगे इस बात को।
अध्यक्ष जी, आखिरी सवाल, कहा जा रहा है कि आप ऐसी परंपरागत सीटों को नहीं लेना चाहते जहां इंडी गठबंधन की हार तय होती है, जैसे पाटलिपुत्रा सीट है, नालंदा सीट है। आप चाहते हैं कि ऐसी सीटें मिले जहां जीतने की संभावना हो।
ये तो सब पार्टी चाहती है कि जहां जीतने की संभावना हो, कांग्रेस पार्टी भी चाहती है कि जो जीतने की संभावना हो जहां वो सीट मिले हमको।
इस बार पटना साहिब और नालंदा नहीं चाहिए।
नहीं, हम लोग पटना सीट मांगे मांगे नहीं थे, पटना सीट हम लोगों के लिस्ट में नहीं था, लेकिन अभी जब तय ही नहीं हुआ है तो उस पर हम क्या चर्चा करें।
नालंदा सीट
नहीं, अभी जब सीट ही नहीं तय हुआ है तो कैसे चर्चा करें उस पर, यही बात तो बोल रहे हैं।
सीमांचल की कई सीटों पर लड़ेंगे, सीमांचल की कई सीटों पर लड़ेंगे आप।
आप ही से जानकारी मिलती है। सीमांचल में कांग्रेस पार्टी परंपरागत रूप से लड़ती रही है, उसमें लड़ेंगे हम लोग।
कांग्रेस पार्टी ही एक है जिसने इंडी गठबंधन का की लाज बचाई एक सीट जीतकर, तो सीमांचल में तो ज़्यादा सीटों पर लड़ना चाहिए।
इस बार ज़्यादा जीतेंगे। महत्वपूर्ण ये नहीं है कि कांग्रेस के सिंबल पर लड़े, कि राजद के सिंबल पर लड़े, वाम दल लड़े, जहां जो लड़े उसको जिताना है।
तो आप सुन रहे थे कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद जी का ये कहना है कि मकसद जीत है, जो भी लड़े जीते।